हाँ जी। बेटा जी आपने अपने आप नहीं डिस्कस करना है, मुझसे पूछना है, मुझको बताना है। आपका what happened? Over confidence. IPL उन लोग कुछ बोल रहा है वो। हाँ जी, main reason is due to IPL, over confidence. Guys आप लोग ने देखा मैच?
तो इंडिया पाकिस्तान से आप
आप ये देखो, 151 is not a small total, and after that without any loss of single wicket. And you know one of that captain of that team is a number one ranking player nowadays. और उन्होंने वो प्रेडिक्ट किया था कि जो हमारे यंगस्टर्स हैं वो जरूर कुछ ना कुछ अप्स एंड डाउन करेंगे। That is the main reason. हमारे लोग दो वार्म अप मैच जीत गए थे ना, वार्म अप दोनों मैच कंफर्टेबली दे विन। तो what happened, they take this team underdog. And the एक हिस्ट्री पीछे देख लो आप पाकिस्तान की, उनके जो फास्ट बॉलर है वो डोमिनेट करते ही करते हैं। आपने देखा कैसे फर्स्ट ओवर में, और 150 कंसिस्टेंसी है उनकी, 150 के आसपास, 140 के प्लस बॉल करते हैं। And that in swinging yorker is a quite very difficult in initial overs. उन्होंने वो हमारा एडवांटेज ले लिया फर्स्ट सिक्स ओवर में, वो दे स्टार्ट फर्स्ट ओवर में फोर सिक्स। तो that is the main reason. Whenever you अपने ओपोनेंट को आप क्या करते हो, अंडर एस्टिमेट करते हो ना, तो वो फिर क्या होता है, वो रन ही आपके इतने बने, जबकि इंडिया की बैटिंग लाइन देखो कितनी, और बॉलर देखो आप, बुमराह, शमी, कैसे वो खेल रहे थे। That is the main reason. जो एक होता है ना अंडरडॉग, जब आपकी एक यंगस्टर टीम होती है तो आप एक कलेक्टिव एफर्ट आप में ज्यादा होता है, आप लोग इकट्ठा होकर खेलते हैं। जब जहाँ बड़े-बड़े स्टार हो जाते हैं ना, एक दो पे डिपेंड हो जाते हैं, तो वो क्या होता है, वहां पे कोलैप्स हो जाता है काम।
जब आपका छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन होता है, जो हम 83 में वर्ल्ड कप जीते थे, at that time there is a no big names, ऐसा कोई ऑलराउंडर ऐसा नहीं था कि जो आपका, और always at that time India is क्या था, अंडरडॉग, और दोनों बार वेस्ट इंडीज को हराया उन्होंने, फर्स्ट मैच में भी एंड फाइनल में भी, जो पिछले दोनों वर्ल्ड चैंपियन थी। 75 9 में, 83 में तो इंडिया को तो कुछ बोल रहे थे ना कि क्वालिफाई नहीं करेगा, एंड that was a 15 17 पे 5 आउट हो गए थे जब कपिल देव ने 179 की। वो एक टीम एफर्ट था, उसकी कोई रिकॉर्डिंग ही नहीं हुई आज तक। उस दिन स्ट्राइक थी मीडिया वालों की, 17 या 15 पे 5 आउट हो गए जिम्बाब्वे के अगेंस्ट वो भी। और बॉल आपकी जैसे वो प्लास्टिक की बॉल आती है ना, उसको आप फेंको ऐसे स्विंग होती है, वैसा बॉल मूव हो रहा था, स्विंग हो रहा था। और अपना 70 80 तक Kapil Dev he never lift his bat, otherwise he is a popular for hitting the ball. उसने अपने 70 80 रन उन्होंने अपने सिंगल डबल सिंगल डबल में किए। आफ्टर दैट ही स्टार्टेड, तो वो 175 9 रन ने इंडिया को वर्ल्ड कप में रखा। उसके बाद आप देख लो अपना मोहिंदर अमरनाथ, जितने भी थे, मदन लाल, रॉजर बिन्नी, वो 2 विकेट ले रहा है, कोई 25 रन कर रहा है, ठीक है, कोई 40 प्लस कर रहा है, कोई वहाँ पे रन आउट कर दिया है। कपिल देव ने कैच पकड़ा था वहाँ पे 30 यार्ड बैकवर्ड, पीछे भागते हुए, that is a one of the best catch. पीछे उल्टा भागना, ठीक है, कैच करना बड़ा मुश्किल होता है। फिर एक आपके एक only one Sardar bowler Balwinder Singh Sandhu, Gordon Greenidge को उसने बोल्ड किया था इन स्विंगिंग बॉल पे, वो बॉल भी बेस्ट बॉल उसको उन्होंने कहा था। तो मतलब सारे एक कलेक्टिव एक एफर्ट था। जब आप हर आदमी कोई ना कोई अपना आउटपुट दे के जा रहा है तो नेचुरली आपका टीम के लिए का बहुत बेनिफिट होता है। जब एक ही आदमी पे आप खेलते हो, आगे क्या होता था हमारे पास सुनील गावस्कर है जी, one of the legend, out नहीं होना है। आपको पता है 60 ओवर में वो पहला आदमी है जो ओपनिंग करने के आउट ही नहीं हुआ लास्ट तक, उसका रिकॉर्ड है। 60 ओवर के वनडे होते थे पहले, वो ओपनिंग करने गया और लास्ट तक नॉट आउट आया। He is against of one day cricket. वो बोलते थे कि जो आपका रियल टैलेंट है that is in test matches. One day में तो कोई भी बैट 2-3 मारेगा, रन बन के आगे, बट रियल टेस्ट आपका होता है जब टेस्ट मैच होते हैं। तो वो मतलब प्लेयर थे उस टाइम इंडिया जीतता नहीं था, आपके फील्डर अच्छे नहीं होते थे, ठीक है। अब आज की डेट में running between the wicket, fielding, ये सारी चीजें बहुत जरूरी है। आपको मैं बेस्ट एग्जांपल बताता हूँ इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट का। The way you are walking means जो थोड़ा ऐसे बाजू बाहर करके चलते हैं, ये एक साइकोलॉजिकली है जो टेस्ट किया हुआ है सारों ने, वो एक्सट्रोवर्ट होते हैं मोस्टली। और जो मोस्टली ऐसे आपने देखना वे ऑफ टॉकिंग, पीछे अपने नीचे देख के चल रहे हैं, वो अपने आप में चल रहे हैं, दैट पर्सन इज इंट्रोवर्ट।
ठीक है, वो अपने आप ही सोचता रहता है, अपने आप ही उसने हर चीज को अपने आप एनालाइज करना है। वो आपको किसी चीज को बता के काम नहीं करेगा, उसने देख लिया मैंने ये काम करना है तो वो उसके अंदर ही अंदर अपना चलता रहेगा। ठीक है, आपने सम टाइम देखा होगा कोई बोल देते हैं, चल जाते हैं मैच में, ये कर लेंगे वो कर लेंगे। Some of the player they never talk. आपने राहुल द्रविड़ को देखा खेलती बारी, कभी देखा होगा? वो एक ऐसा प्लेयर था जिसको हम बोलते थे कूल, टेम्परामेंट इतना था कोई हिसाब ही नहीं, और technically is the one of the best. बहुत से ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने अपने एक sir, Sergei Bubka is a pole vaulter of Russia, उस टाइम रशिया यूएसएसआर आती थी आपका ओलंपिक्स में। आप ये सुन के हैरान हो गए, उसने अपने रिकॉर्ड पता नहीं कितनी बार तोड़े। ईच एंड एवरी जंप वो अपना रिकॉर्ड ब्रेक करता रहता था, और ओलंपिक में डिस्क्वालीफाई, फाउल हो जाता था। और जब वो कोई वर्ल्ड चैंपियनशिप होनी है, उसने पता नहीं कितना कितना उसका डिस्टेंस इंक्रीज करते रहते हैं, टू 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 ऐसे लॉन्ग जंप हाई जंप में आप इंक्रीज करते रहते हो। ठीक है, तो ये एक क्या होता है, साइकोलॉजिकली प्रेशर होता है बड़े इवेंट का। और ये अच्छा है कि इंडिया अभी स्टार्टिंग में हार गए, ठीक है, उससे अब उसको उनको क्या होगा, अब नेचुरली किसका पीरियड है, कितने बच्चे हैं, बैठ जाओ, सुबह से यही हो रहा है, ऊपर बैठ जाओ नीचे चल जाओ। ठीक है, आप ये समझ गए हो, आप एक मेन एग्जांपल सिंपल है इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट का, आप कैसे साइकोलॉजिकली किसी को जज कर सकते हो, उसके बोलने से तो हमको पता लग ही जाता है ना, the way he is talking. कोई भी आदमी अगर कहीं भी नए ग्रुप में बैठ रहा है, अपने आप आते ही वो अपना शुरू हो जाता है बोलना, it means वो आउटस्पोकन है। ठीक है, इंट्रोवर्ट होगा वो पहले बैठेगा, वो सुनेगा, देखेगा, उसके बाद ही स्टार्ट अपने व्यूज, अपना काम। तो इसमें कुछ एक हमने आप लोगों ने बेटा कर लिया है एंडोमॉर्फी एक्टोमॉर्फी, मैम ने पढ़ा दिया क्या होता है एंडोमॉर्फी, जो पढ़ के आए हो, कौन कौन आए हो?
बोलो बोलो आप में से जो जिसको पता है एंडो एक्टो। हम्म हम्म। थ्री कैटेगरीज बेटा शेल्डन ने आपकी डिवाइड की है, जितने भी हम लोग वर्ल्ड में हैं थ्री कैटेगरीज हैं, एंडो एक्टो एंड मेसोमॉर्फी। ठीक है, उन्होंने थ्री कैटेगरीज में डिवाइड की है सबको। फिजिकली जो हमारा पोस्चर है, हाइट वाइज, वेट वाइज, ठीक है, स्ट्रेंथ वाइज, सिंपल है। मेसोमॉर्फी मीन्स आपको भूलेगा कभी नहीं, मस्कुलर। मेसो से आपको याद होना चाहिए मस्कुलर बॉडी बिल्डर, जो एथलेटिक्स में बहुत ज्यादा आपका इफेक्टिव होते हैं, जहां पे आपकी स्ट्रेंथ की गेम होगी है, ठीक है, उसको हम मेसोमॉर्फी कहते हैं। ठीक है, सिंपल है, मेसो मस्कुलर और एंडो लीन एंड थिन, जिसमें आपका बॉडी मास मसल्स कम होते हैं, पतले होते हैं, लंबे होते हैं। ठीक है, एंडो एक्टोमॉर्फी वाले होते हैं जो जल्दी वेट गेन कर लेते हैं, जल्दी लूज कर लेते हैं। ये बेसिक चीज क्लियर होगी आपको ये, ठीक है। जितनी भी आपकी स्पोर्ट्स है जहां पे पूरी आपको स्ट्रेंथ, जहां पे पूरी जान, आप ये मेरे को बताओ वर्ल्ड में जितने भी आपके स्ट्रेंथ गेम्स है वहां ब्लैक्स डोमिनेट करते हैं, देखा है? कोई भी आप गेम लिखो, वर्ल्ड के जितने आपके हंड्रेड मीटर के जितने आते हैं, टू हंड्रेड मीटर के, या आपके लॉन्ग डिस्टेंस में जो है केनिया, जिम्बाब्वे, छोटी छोटी सी कंट्रीज है, they are totally dominated. World class आप बॉक्सिंग में चल जाओ, प्रोफेशनल बॉक्सिंग में, वहां पे आपको सारे ब्लैक्स मिलेंगे मोस्टली। दैट इज जेनेटिक। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना, आप जैपनीज हैं या अपने आपके इंडिया में गोरखाज हैं, ठीक है, दे आर स्मॉल हाइट। अगर उनकी आर्मी में 14 जीटीसी हमारे गोरखा ट्रेनिंग सेंटर हैं, जैसे इंडिया में आर्मी के, आपको एक मैं सिंपल बताता हूँ, जैसे कमांडोज होते हैं, ठीक है ना, पता है ना कमांडो, जेड प्लस सिक्योरिटी वाले जितने भी हाई प्रोफाइल लोगों के साथ होते हैं, अगर आप कहीं आपको देखने को मिले जो जैसे आपके प्राइम मिनिस्टर है या प्रेसिडेंट है, जो ऑन मोस्ट आपके टारगेटिंग पे होते हैं, उनके जो जितने भी बॉडी गार्ड्स होते हैं, सिक्योरिटी पर्सन्स होते हैं, वो two tier, three tier, four tier, five tier उनकी सिक्योरिटी होती है। अगर एक को आप ब्रेक करोगे प्राइम मिनिस्टर की खासकर, ठीक है, उनकी इतनी टायर सिक्योरिटी होती है कि वहां तक बंदा जा ही नहीं सकता। और उनका क्या सिस्टम होता है, जिनको जेड प्लस सिक्योरिटी मिली होती है, सपोज अगर वो पर्सन जा रहा है, सामने अगर कोई पॉकेट में भी हैंड डाल रहा है, कोई ऐसे कर रहा है, वो एकदम उसको पकड़ लेंगे।
और जहाँ पे उनकी विजिट होती है वो दो दिन पहले वहाँ पे पहुँच जाते हैं। वहीं डॉग स्क्वाड साथ होगा सबसे पहले उनका, ठीक है। वो सारा एरिया चेक करेंगे, फिर जितनी हाइट्स वाला एरिया वहाँ पे वो पहले ही खड़े हो जाएँगे। और कभी आपने उनको देखना, अगर गाड़ी से वो उतरते हैं या चढ़ते हैं ना, वो गाड़ी चल रही होती है उसमें चढ़ेंगे, उसमें उतरेंगे। वो वो कहाँ से सिलेक्ट होते हैं? जितनी आपकी सारी फोर्सेज हैं उसके जो बेस्ट आपका कमांडोज ट्रेनिंग के लिए सिलेक्ट होता है वो आदमी पे करोड़ों रुपए खर्चा होता है इंडिया का। एनएसजी के जो आपके कमांडोज हैं, they are fully trained, ground, air, water, उनको कहीं भी आप लैंड करा दो, ठीक है, वो अपने आप अपने आप को सेव करके जितने भी आपके जाते हैं ना, जब आपका अब ये जे एंड के में या आपका नक्सलाइट जो एरिया है हमारा ईस्टर्न, वो क्या है वहाँ पे वो माइंस लगा देते हैं, ठीक है। तो आर्मी जितने भी लोग हैं वो एक एक चीज को पहले माइन देखनी है, फिर अपनी सेफ्टी देखनी है। जो दूसरा एक मारने आ रहा है वो तो अपने ऑल आउट आता है घर से कि मैंने तो मारना है या मरना है। आपको अपने आप को भी सेव करना है, पब्लिक को भी सेव करना है। तो ये कमांडोज वहाँ पे क्या रखी है उन्होंने, हाइट सिक्स। आपकी राजपूता राइफल जो मिलिट्री में जो फोर्सेज हैं उनकी हाइट और है। पुलिस में आप चल जाओगे वहाँ पे भी क्या है फाइव सिक्स एट, जो एक उनकी अलग बटालियन है उसकी हाइट सिक्स प्लस है जो कमांडोज है। वही सेम जो गोरखा वाले हैं उनकी हाइट फाइव फाइव है। क्यों? वो जेनेटिक है। अब उनको भी आप बोलो कि फाइव एट वाले आ जाओ। अभी किसी ने हाई कोर्ट में रिट की थी, जो सिक्स वाले हैं उनको टेन परसेंट एडवांटेज देते हैं वो सीधा इंटरव्यूज में आपको जिसकी हाइट ज़्यादा होती है, जैसे आपके फोर्सेस में जाते हो, तो वो जो गोरखे जो है और वन ऑफ द बेस्ट है ये ब्रिटिश टाइम से आपकी बटालियन गोरखा, और उनको बहुत से अवार्ड मिले, गारंटी अवार्ड्स मिले हैं आपका वर्ल्ड वार में, कारगिल में। तो ये जेनेटिक है। तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा कि थ्री टाइप के एक आदमी है। एक तो जो बड़ा मस्कुलर है, जिसके बॉडी में मसल्स बहुत हैं, but they are muscles not a fat. वो मेसोमॉर्फी उन्होंने कह दिया कि वो आप किसी भी एथलेटिक्स में, स्पोर्ट्स में उसको आप लेके जाओगे, they are very very useful, they are very very energetic and strong build. उनका देखने से आपको पता लग जाएगा मेसोमॉर्फी का, वो स्ट्रॉन्ग बिल्ड के होते हैं, ठीक है। तो उनकी नेचर भी कैसी होती है, they enjoy, they love adventures, ठीक है। जो मेंटली और आपका स्ट्रांग होगा, जिसकी विल पावर होगी, वो एडवेंचर स्पोर्ट्स में जा सकते हैं, ठीक है ना। क्यों एडवेंचर स्पोर्ट्स क्या, it is a full of risk, thrill, excitement, stunts, and each and every step, each and every moment of your, that is a life का कोई पता नहीं कब क्या हो जाए।
तो वो लोग वही कर सकते हैं जिनमें क्या होगा, विल पावर स्ट्रांग होगी, जो बोल्ड होंगे, जो पहले ही उसका रिजल्ट सोचना शुरू कर देगा अगर मैं यहाँ गिर गया ये हो गया तो वो कभी नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो मेसोमॉर्फी को स्पोर्ट्स में अब आपको मैंने कई बार बताया, एग्जाम्पल आपसे मैं आपको बोला है कि हम वॉलीबॉल खेलते हैं या बास्केटबॉल खेलते हैं तो सबसे पहले हम जेनेटिक क्यों पूछते हैं उनसे हाइट? हम्म, जब भी साइज, साई का मतलब पता है क्या है? S A I, what is the full form of N S N I S? वो तुमको लिखा ही है मैंने स्टार्टिंग में, हैं? हम्म, N S N I S S A I. हम्म, वो इंडिया का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का एक इंस्टीट्यूट है, उसका नहीं आपको पता? इसको लिख लो जरा अच्छी तरह से। N S Netaji Subhash, N I S National Institute of Sports, Sports Authority of India. ये तो एक बेसिक है, तुम physical ediucation स्पोर्ट्स पढ़ रहे हो, कोई पूछ ले जी what, what is the full form of N S N I S? N S लिखो Netaji Subhash, N I S National Institute of Sports, then Sports Authority of India SAI, इसको हम बोलते हैं SAI, S A I, Netaji Subhash National Institute of Sports, Sports Authority of India. And how many centre are there in India? SAI के जो मेन सेंटर हैं, Patiala, write down Patiala, one of the main oldest centre, Gandhinagar, Bangalore, Calcutta, Bangalore, Calcutta. ये आपके साई के मेन सेंटर्स हैं जहां पे आपको क्वालिफाइड कोचिंग की कोचेज जो आपके क्वालिफाइड डिफरेंट गेम के होते हैं वो ट्रेनिंग मिलती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं ही और she is a qualified coach. एक होते हैं ना कोचिंग दे रहे हैं सड़क पे, स्ट्रीट पे, ठीक है, कहीं पे भी वो कोचिंग दे रहे हैं अपने। एक होते हैं क्वालिफाइड कोचेज जो आपका स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से प्रॉपरली वहां पे जाके एडमिशन लेके आप साल भर वहां लगाते हो, फिर आप उस गेम के मास्टर आपको अब मैं आपको एक छोटी सी चीज बताता हूँ। आप सपोज इफ यू आर, उसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो भी आपको पता होनी चाहिए। ये इंडिया लेवल का टेस्ट होता है। जैसे you are going for I I Ts, P M T के लिए आप जाओगे, वहां पे आपके रैंक चलते हैं ना, तो सेम इन द स्पोर्ट्स अगर आपने एन आई एस करनी है तो first of all you should be a ten plus two plus international. जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं उनके लिए प्लस टू क्वालिफिकेशन रखी है, बिकॉज जो बच्चा जो इंटरनेशनल प्लेयर होगा उसके पास पढ़ाई के लिए टाइम नहीं होता है, ठीक है ना। आपके जितने भी तेंदुलकर हैं, ये धोनी है, इनको कर्नल तक की डिग्रियां दे दी हुई हैं, ठीक है। वो हर यूनिवर्सिटी उनको pass out because they have no time. वो इवन घर पे कईयों की फादर की डेथ हो गई है और वो वहां पे मैच खेल रहे हैं, दे आर रिप्रेजेंटिंग इंडिया। ये स्पोर्ट्स को मतलब अगर आप लोग जैसे अब ये न्यू जनरेशन है, आप बच्चों को छोटे को कल किसी को बताओगे, ये देख लो जस्ट लाइक आर्मी वाला कि आर्मी में जब क्या होता है आपके घर पे कोई कैजुअलिटीज हो जाए तो अगर आप कोई आपको ऐसे एरिया में आपको जहाँ पे बहुत ज्यादा हाई मतलब सिक्योरिटी है तो वो आपके किसी को घर पे से मैसेज नहीं बताएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका नेशन, बहुत से ऐसे इंसिडेंट हो गए हैं कि लोगों के घर पे कुछ कैजुअलिटीज हो गई और वो बॉर्डर पे बैठे हैं। पहली बात तो वहां से आना ही बड़ा मुश्किल है, ठीक है। जो अब जितने भी आपके चाइना वहां पे बैठे हैं, तिब्बत में, चाइना में, वहां पे तो एक एक सेकंड का पता नहीं वहां से इन्फिल्ट्रेशन कहाँ पे आ रहा है, वो कहाँ से आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और आपको पता है वहां पे यंग सारे बच्चे हैं, क्योंकि अगर आप सिक्सटीन थाउजेंड हाइट पे बैठे हो तो वहां पे तो अगर आपका एक कोई भी स्किन अगर ओपन में रह जाती है तो वो डेड हो जाते हैं सेल। आपके वहां पे बहुत ऐसे केसेस हो गए हैं कि फिंगर्स काटनी पड़ी है। अगर आपकी ड्रॉपिंग गलत हो गई है ना खाने की, वहां पे सपोज हेलीकॉप्टर से वो ड्रॉपिंग गलत हो गई है तो आप वो खाना भी नहीं ले सकते हो, इतनी वहां पे स्नो, इतना मतलब टफ लाइफ है। अब तो बहुत अच्छे इक्विपमेंट्स हो गए हैं आपके पास, बहुत अच्छे जो हेलीकॉप्टर्स हैं, फाइटर्स हैं, बहुत अच्छे आ गए। अदरवाइज आज से दस पंद्रह साल पहले जो वहां पे जाता था कुछ ना कुछ गड़बड़ होकर ही आते थे। बहुत मतलब आप सिक्सटीन थाउजेंड प्लस आप देख लो भी क्या वहां पे अभी स्नो पड़नी शुरू हो गई है और वो सारे बैठे हैं अभी लेह लद्दाख। सारा चाइनीज चाइनीज ने क्या किया हुआ है वहां पे डबल पूरे लेन के अपने बना दिए हैं, पूरे ट्रैक, सारा आर्म एमुनेशन सब कुछ उन्होंने अपने पक्के वहां पे सारा बना दिए। हमारे अब शुरू हुआ है, अब इन्होंने आपकी गए कोई कुल्लू टनल शुरू की है जो उससे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ा। अदरवाइज़ हमारा आर्मी का सारा सामान रुक जाता था। रोहतांग पास बंद, आगे सारा वो बंद। अब वो टनल से आपको स्ट्रेट वे उन्होंने एट नाइन किलोमीटर टनल है वो, सीधा आप चाइना बॉर्डर पे कोई भी सामान भेज सकते हो। तो ये बड़ा फ़र्क है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको हाइट का, आपको कहीं पे भी आप चल जाओ। अब आपने एक एंडोमॉर्फी है, वो पतला लंबा है, मस्कुलर नहीं है, but that person is very good for endurance. जो पतले से होते हैं ना, आपने देखा होगा जितने टेन थाउज़ेंड मीटर लॉन्ग डिस्टेंस के, या आप मैराथन रेस देख लो, वो सारे ऐसे हुए, उनका आप स्टमक पेट देखोगे है ही नहीं, और उनकी टेन थाउज़ेंड ऐसे भागते हो जैसे आपका हंड्रेड दो टू हंड्रेड मीटर कोई भाग रहा है। They have such a endurance, मतलब उनका दस किलोमीटर भागने के बाद भी जब वो फिनिशिंग लाइन पे आते हैं, अपनी लास्ट लैप जो चलता है, you know what is lap, क्या होता है? जो ट्रैक का एक राउंड होता है उसको हम लैप बोलते हैं, ठीक है। जब आपका लास्ट रह जाते हैं तो वो वहाँ पे वो सिग्नल करते हैं कि आपका लास्ट है, सेकंड लास्ट है, तो एथलीट को पता लग जाता है कि अब मेरा लास्ट राउंड चल रहा है, ठीक है। तो वो जितने भी ऐसे लोग होते हैं टाइप के, वो आपके एथलेटिक्स के लिए बहुत अच्छे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस, जो बिल्कुल पतले, लीन एंड थिन। फिर जो आपका नेक्स्ट कैटेगरी आता है एंडो, वो एकदम वेट भी गेन कर लेते हैं, वेट लूज भी कर लेते हैं, पियर शेप बॉडी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीन बेसिक कैटेगरी उन्होंने रखी है भी, ये मोस्टली इस इस कैटेगरी में लोग आते हैं, हम उसको उस कैटेगरी के हिसाब से स्पोर्ट्स में हम उसको यूज कर सकते हैं। सेम आपको मैंने जैसे बताया जेनेटिक, आप वॉलीबॉल खेलने जाते हैं, पहले वो पूछेंगे आपकी हाइट क्या है, आपके पेरेंट्स की क्या है, आपके ग्रैंड मदर फादर की क्या है। क्या होगा अगर आप डिस्ट्रिक्ट खेल रहे हो, स्टेट खेल रहे हो, नो प्रॉब्लम। अगर आपने इंटरनेशनल लेवल पे जाना है तो एटलीस्ट सिक्स मिनिमम हाइट है बास्केटबॉल और वॉलीबॉल की। आप अगर जितना मर्जी अच्छा हो, आप अगर फाइव फाइव है, फाइव सिक्स है, फाइव सेवन है, आप वहाँ कुछ भी नहीं कर सकते। ओनली लिबरो खेलता है जो थोड़ा सा हाइट कम होती है वॉलीबॉल में, because he is a defensive player. वो डिफरेंट कलर्स का होता है, वो अटैक लाइन से पीछे खेलता है। वो बच्चा या वो प्लेयर आपको थोड़ा नॉर्मल हाइट का होगा, क्योंकि उसका काम है बॉल को स्मैश को उठाना, डाइव करना। अदरवाइज जितने आप देखोगे, लिफ्टर देखोगे, स्मैशर देखोगे, वो सिक्स प्लस है। आप क्यूबा, यूएसए और ब्राजील, इनकी गर्ल्स को देखोगे आप तो वो six five, six four, six five, six four, six two, ये हाइट है उनकी। और उसके बाद वो देखो जंप करती हैं और ऊपर से हैंड देखो कितने ऊपर जाएगा।
अगर फाइव सिक्स सेवन का होगा ना तो उसके तो सिर पे बॉलें पड़ेगी। ये होता है ऐसे ही। आप कोई अच्छे मैच देखना कभी, अगर कोई छोट हाइट का बहुत ज्यादा वहाँ पे है, अगर आप शॉट मार रहे हो, तीन रोक रहे हो ऊपर से, कहाँ बॉल जाएगी? वर्ल्ड लेवल पे एक ब्लॉक नहीं करता है, दो नहीं तीन तीन लोग ब्लॉक करते हैं आपकी स्मैश को, वो जाने नहीं देंगे आगे दूसरी तरफ। तो वहाँ पे आपकी हाइट बहुत काउंट करती है। अब आपके कुछ एक गेम्स ऐसी हैं जो जैसे आपका जिम्नास्टिक है, वहाँ पे आपने जिम्नास्ट और स्विमर्स, उनकी आपने बॉडी देखना, बॉडी पोस्चर, वो एंटायरली हर गेम से डिफरेंट होगा। क्योंकि आपकी ये, ये इसमें लिख लो आप, gymnastic and swimming is a mother of all games. समझ गए? जिस बच्चे को आपने स्विमिंग और जिम्नास्टिक इनिशियल स्टेज में करवा दी, आप उसको किसी भी गेम में डाल लो, एनी गेम, वो किसी भी गेम में बहुत इजीली पिक कर देगा। फॉरेन में क्या होता है, छोटे बच्चे चलो पानी में, आपने मेरे ख्याल कितने बच्चे जिसने स्विमिंग पूल नहीं देखा होगा, होंगे बड़े बच्चे। हमारे लोगों ने स्विमिंग पूल ही नहीं देखा होता है बच्चों ने, बहुत बच्चे हैं। तो वो, वो क्या होता है, five four month six month चलो पानी में, उनकी देखना एक्सरसाइज वाटर में क्या करते होते हैं। और जिम्नास्टिक एक ऐसी चीज है जब आपके पूरी बॉडी का जितने भी आपके जॉइंट्स है वो पूरा खींच देते हैं। आप चाइना वालों का अगर एक वीडियो दो, देखोगे आप उसको देख नहीं सकते हो, मतलब आप उस वीडियो को पूरा नहीं देखोगे जो वो ट्रेनिंग देते हैं, बच्चों को लिटा के उनके ऊपर खड़े हैं, उनके ऊपर ऐसे चल रहे हैं, उनकी दोनों बाजुएँ पूरी जोड़ के, मतलब वो पूरा उनको ऐसे बना देते हैं बॉल की तरह। और आप देख लो thirteen years fourteen years girls, they are giving the performances Olympic, they are getting the gold medal. जिस एज में हमारे बच्चे सीखना शुरू करते हैं तो वो गोल्ड मेडल लेके बाहर आ जाते हैं। ये लेवल है उनका। आप कोई भी गेम देख लो, अभी मैं कल परसों आपको, मैं कल आपको नहीं बता रहा था, मैं अभी मैं चंडीगढ़ गया था तो वहाँ पे नेशनल चल रही नॉर्थ जोन, वहाँ एक वेब उन्होंने कैमरा लगाया है, प्लेयर खेल रहा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, वो आपको ऐसा उन्होंने सिस्टम बना दिया है, आपका अगर एक हैंड की मूवमेंट भी गलत आती है वो पॉइंट आउट कर देगा। आप ड्रैग गलत कर रहे हो, बताया था मैंने आपको लास्ट, नहीं बताया, प्लस टू को बताया था, प्लस टू। देखो कितनी अच्छी चीज है ये, हमारे को, हमको भी कितनी नॉलेज मिली वहाँ पे जाके। एक लड़का हमारा यहाँ से दिल्ली से है, पायस जैन, history of table tennis he become the world rank one. First time in the history of table tennis any sports person from India, otherwise China and Japanese वो किसी को आगे नहीं आने देते टेबल टेनिस में। उस लड़के ने रैंक वन लिया है अंडर नाइनटीन में इंडिया। इंडिया का जो लड़का है वर्ल्ड में रैंक वन। तो वो उसको पूछा मैंने भी कैसे क्या है, वो आज से चार पाँच साल पहले वो अपने खेलने आया था, कहीं पे कैंप लगा रहा था, तो छोटा सा था उस टाइम। आप ये देखो, कहता है मैं, कहते हैं सर ऐसे मेरी लेग्स ऐसे आती थी, उसने वहीं पे पकड़ ली और आपको पूरा बता दिया कि ये ड्रैग गलत कर रहे हो, और वहीं से उसकी परफॉर्मेंस कहाँ गई। ये चीजें हमारे अभी आ नहीं सकती है, बहुत पीछे है काम। बेटा आपका पीरियड किसका था ये?